आपको मेरे चैनल पर market Ki information पर लेकर आ गया आपके लिए शानदार वीडियो। यहाँ पर आपको मार्केट जो है वो थोड़ा बहुत वीकनेस देखने को मिल रहा है, लेकिन देखिए मार्केट यहाँ कंसोलिडेशन था और यहाँ के बाद में जो है मार्केट गिरना स्टार्ट किया था। तो लगभग अगर आप टाइमिंग देखें तो मार्केट जो है डेढ़ बजे के बाद से मैक्सिमम गिरना स्टार्ट किया था, क्योंकि यहाँ तक तो उसने अपने पिछले वाले लेवल को ही मीट किया था। मार्केट में गिरने के जो कारण थे वो थे चाइना का जो रीज़न है वो सबसे ऊपर सामने आ रहा है, क्योंकि चाइना की जो रिकवरी थी वो अब नहीं हो पा रही है और चाइना के ऊपर में जो है अभी रिसेशन का संकट जो है गरमरा रहा है। इस बारे में मैंने पेड ग्रुप में बताया भी था, वो मैं आपको दिखा दूंगा। रतन इंडिया एंटरप्राइज, मैंने आपको ये शेयर दिया भी था यूट्यूब के ऊपर, मैं सजेस्ट भी किया था कि रतन इंडिया को आप ले लें। और देखिए आज भी इसके अंदर में सिक्स परसेंट की तेजी और देखिए छप्पन रुपये से तिरसठ पहुंच चुका, मतलब आठ रुपये पर शेयर का फायदा आपको ऑलरेडी हो चुका है। उसके बाद पीसीबीएल के बारे में मैंने बताया था, लगभग एक सौ नब्बे रुपये के आसपास बताया था, आज दो सौ चौदह हो चुका है, लगभग चौबीस रुपये पर शेयर का आपको इसमें भी फायदा हो चुका है। आज एमटा टेक्नोलॉजी की के शेयरों में ग्यारह परसेंट तक की गिरावट आपको देखने को मिली। और ये गिरावट क्यों आई थी? ये गिरावट आई थी क्वार्टर टू का जो रिजल्ट था वो अच्छा नहीं है, इस वजह से इसके अंदर में गिरावट है। उसके बाद अंबर एंटरप्राइजेस के अंदर में गिरावट क्यों आई? भैया इसके अंदर में तो गिरावट आनी ही नहीं चाहिए थी, फिर इसके अंदर में गिरावट क्यों आई? तो इसकी गिरावट में आने की जो वजह है वो है ब्लॉक डील का होना। बहुत बड़ी, बहुत तगड़ी ब्लॉक डील यहाँ पर मारी है मार्केट खुलते टाइम पर ही, जिसकी वजह से इसके अंदर में डबल ब्लॉक ट्रेड हुए थे। तो एक हुआ था मार्केट खुलने से और एक हुआ था मार्केट के बीच में, दोनों ब्लॉक ट्रेड जो हैं उस वजह से इसके अंदर में गिरावट आई। अगर आप चाहें तो इसको गिरावट के तौर पर आप इसको खरीद सकते हैं। 3136 के अंदर में ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। अब देखिए मुकेश अंबानी है, एक कंपनी है खुद की, उसको क्या देगी, तैंतीस सौ करोड़ रुपए देना चाहती है। देखिए 2019 में इंसॉल्वेंसी के दौरान जो है आलोक इंडस्ट्री को इन्होंने खरीदा था, इसके ऊपर में जो लगभग तीस हज़ार रुपये का कर्ज था, लेकिन पाँच हज़ार करोड़ रुपए के अंदर में इसको खरीदा था। अभी लगभग तैंतीस सौ करोड़ रुपए जो इसको देना चाहती है वो किसे देना चाहती है, प्रेफरेंस शेयर जो है ये अलॉट करेंगे। और प्रेफरेंस शेयर अलॉट करने से जो है बेसिकली ये अंबानी की खुद की कंपनी जो है प्रेफरेंस शेयर को खरीदेगी, इस वजह से जो है इसको तैंतीस सौ करोड़ रुपए मिलेंगे। वो तैंतीस सौ करोड़ रुपए क्या होंगे? वो तैंतीस सौ करोड़ रुपए होंगे अदर इनकम। अदर इनकम जैसे ही होगी तो अदर इनकम में क्या होगा कि जो उसकी बैलेंस शीट है जो अभी तक नेगेटिव आ रही है एक सौ पचानवे करोड़ रुपए का तो लॉस उसको अभी भी आपको देखने को मिल रहा है, एक सौ बानवे करोड़ का लॉस। यहाँ पर अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, तो बानवे करोड़ का लॉस, दो सौ छप्पन करोड़ का घाटा, और उसकी रेवेन्यू के अंदर में भी जो है क्या ही है गिरावट देखने को मिली है। मतलब क्वार्टर रिजल्ट गिर गया, रेवेन्यू भी गिर गई और सेल्स भी गिर गई। अब क्या कर रहे हैं कि इसको उठाने के लिए कंपनी को, क्योंकि इसके अंदर में सत्तर परसेंट का स्टेक जो है रिलायंस रखती है, तो सत्तर परसेंट से यहाँ पर जो है हिस्सेदारी रखती है, तो वहाँ पर उसको काफ़ी बड़ा फायदा हो सकता है, इसलिए वो तैंतीस सौ करोड़ रुपए जो है कंपनी के अंदर में इन्वेस्टमेंट करे। तो अगर आप चाहें तो शॉर्ट टर्म के लिए आप जो है शेयर को होल्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट टारगेट इसका जो है चौबीस रुपये के आसपास तक जा सकता है और मैक्सिमम टारगेट जो इसका चालीस तक भी जा सकता है। लेकिन अगर आप स्टॉप लॉस होल्ड करना चाहते हैं तो सोलह रुपये का स्टॉप लॉस होल्ड कर सकते हैं।
क्या हो रहा है, आयकर विभाग को वोडाफोन को लौटाने के ग्यारह सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए। अब ये शेयर जो है उस वजह से तीन परसेंट चढ़ गया, लगभग चौदह रुपए के आसपास में आ गया। देखिए टेक्निकल वाइज तो इस शेयर के अंदर में कोई भी वो नहीं है, उसके अलावा बस न्यूज़ वाइज जो है ये शेयर ऊपर की तरफ में जा रहा है, तो न्यूज़ जो है वो उसको ऊपर लेकर जा रही है। और देखिए लगातार दो जगह से इसको, पहला तो इसकी लाइसेंस फी माफ़ हुई बारह तेरह तेरह चौदह वाली, फिर उसके बाद में आयकर विभाग से जो इसको ग्यारह सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए मिल रहे हैं। तो अभी क्या कर रहे हैं, ये अपने क्वार्टर रिजल्ट को भी इंप्रूव कर रहे हैं और ये अपना डेट को जो है वो चुका रहे हैं। तो डेट चुकाएंगे तो क्वार्टर रिजल्ट भी इंप्रूव होगा, बैलेंस शीट इंप्रूव होगी, जिसकी वजह से शेयर के अंदर में जो है आपको तेजी देखने को मिली। चौदह रुपए के ऊपर तक में जो है शेयर जा सकता है। फिलहाल तेरह का आप इस पे जो है स्टॉप लॉस लगा के रखे सेफर साइड। पहले तो शेयर की दो सौ बासठ से टूट कर ग्यारह पर आया, अब अपर सर्किट लगता जा रहा है। तो जिस कंपनी की हम बात करें उसका नाम है reliance capital. reliance capital के अंदर में जो अब मैं बता रहा हूँ उसकी प्रक्रिया जो अंतिम चरण में है, reliance capital को लेंडर्स जो हिंदुजा समूह चालू तिमाही यानी दिसंबर से पहले दिवालिया reliance capital के अधिग्रहण के लिए फंडिंग जुटाने में सक्षम हो जाएगा। और इसमें एक बार फिर से ट्रेडिंग जो है शुरू आपको देखने को मिल सकती है। पाँच परसेंट के अपर सर्किट के साथ जो है ग्यारह रुपये चौरानवे पैसे पर जो है बंद हुआ। लगातार अब अपर सर्किट ही इसमें लगते रहेंगे। फिलहाल कंपनी के शेयर का भाव फिफ्टी टू वीक हाई जो है वो है बारह रुपये उनचालीस पैसे, जो कि अब फिलहाल टूटने वाला है। शेयर लगभग छियानवे परसेंट टूट चुका है अपने हाई लेवल से। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, हिंदुजा समूह फंड जुटाने के ऊपर में जोर है। अगर वो फंड जुटा पाती है तो, तो बहुत ही बढ़िया। अगर फंड जुटाने में एक भी दिन फेल होती है तो उस दिन से ही कंपनी के अंदर में लोअर सर्किट लगना स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, हिंदुजा के लिए समूह के लिए भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण इरडा द्वारा रिलायंस जनरल इंश्योरेंस और Reliance Nippon life insurance company के शेयरों को गिरवी रखने की अनुमति देने की भी अपील की थी। हालांकि अनुमति खारिज कर दी गई थी। बाद में हिंदुजा समूह आंतरिक स्रोतों और निजी क्रेडिट कंपनियों से पैसे जुटाने की योजना जो है फिलहाल बना रहे हैं। तो ये जैसे ही पूरी हो जाती है तो reliance capital का जो शेयर है वो ऊपर की तरफ में अपर सर्किट लॉक हो जाएगा काफ़ी टाइम के लिए। उस शेयर के बारे में बात करने से पहले आपको दिखा देता हूँ, मिक्स एंड कंसोलिडेटेड मार्केट रहेगा, मतलब वीक तरह से मार्केट रहेगा। द्रोणाचार्य के अंदर मैं आपको बताता हूँ पांच जो कंपनी है डाइवर्स कंपनी, इसमें Philippines, Thailand, US, UK and Qatar, इन सब के अंदर में जो है अपना कंटेनमेंट फुल फ्लैश ऑपरेशन जारी करने का जो है उन्होंने मन बना लिया। तो द्रोणाचार्य यहाँ पर काफ़ी अच्छा पिक है। रतन इंडिया के अंदर में आप देख सकते हैं जो सप्लाई है इलेक्ट्रिक बाइक की फॉर अडानी ग्रीन एनर्जी के अंदर में जो है जाएगी, इस वजह से इसके अंदर में जो है जंप आया था। अब आपको पता नहीं था लेकिन हमें तो पता है इस न्यूज़ के बारे में। TD power system, Titagarh rail system, इन सब के अंदर में देखिए कितनी बड़ी बड़ी न्यूज़ है, लेकिन आपको एक पता नहीं चलेगा। आपको पता कब चलेगा? दो चार पाँच दिन के बाद में। उसके अलावा स्टॉक स्प्लिट आपको देखने को मिल जाएगा एमके प्रोटीन्स में, हिंडकॉन केमिकल के अंदर में और एडवांस टेक्नो के अंदर में, और सारी न्यूज़ आपको मिल जाती है आठ बज के चौवालीस मिनट, मतलब मार्केट खुलने से भी आधे घंटे पहले मिल जाती है, तो आप इजीली पढ़ सकते हैं। यही न्यूज़ आपको हिंदी में भी जो है टाइप होकर आती है। उसके अलावा इनसाइडर ट्रेडिंग आपको देखने को मिल जाती है। इनसाइडर ट्रेडिंग जो है तीन जगह पर हुई थी, जिंदाल स्टील, रैली गियर और गैलेक्टिको।
गैलेक्टिको एक पेनी शेयर है जिसके अंदर में गिरावट जो है चल रही है और उसके अंदर में गिरावट इसलिए चल रही है क्योंकि लोग शेयर बेचते जा रहे हैं। यहीं पर आपको देखने को मिलेगा कि इको चाइना प्राइजेस जो है डिक्लाइन हो रहे हैं, चाइना का health care stock recovery path सब तरीके से जो है उनका खराब होता जा रहा है। China slip back into the deflation as recovery remains fragile. तो इस वजह से जो है चाइना के अंदर में एशिया के जो मार्केट है उसके अंदर में गिरावट देखने को मिल रही है। अगर आप देखें तो कल भी मैंने आपको बताया था मेरे इतने स्टॉक दिए गए थे, I R F C, Lemon Tree, Ircon International, Zomato, Yes Bank, सभी के अंदर में टारगेट को जो है अचीव कर लिया। तो आप चाहें तो इस ग्रुप से जुड़ सकते हैं, लास्ट में वीडियो के जो है आपको नंबर मिल जाएंगे। फिलहाल जिस शेयर की बात करें उसके अंदर में लगातार अपर सर्किट देखने को मिल रहा है। फिलहाल उसकी अगर आप बुक देखें तो वो 60 करोड़ की है। अगर आप उसका करंट प्राइस देखें तो उसका अट्ठाईस रुपये का चल रहा है। लोवेस्ट नो था, अभी अपने हाई पर है। स्टॉक का पी साढ़े छः मतलब बाइंग लेवल पर है। बुक वैल्यू पंद्रह पॉइंट तीन है, तो इसका मतलब क्या है, बुक वैल्यू से थोड़ा सा ऊपर ही चल रहा है अभी share. Return on capital employed और इक्विटी काफ़ी अच्छा है और स्टॉक स्प्लिट हो सकता है, तो उसके अंदर में ये भी गुंजाइश है। आगे चलते हैं कंपनी के अंदर में देखिए क्या आ रहा है। सी ए जी आर कंपनी का जो है सत्तर परसेंट का सी ए जी आर है, मतलब एक साल के अंदर में सत्तर परसेंट तक का रिटर्न कंपनी ने निकाल के दिया है। और क्यों निकाल के दिया है तो यहाँ पर देखेंगे तो लॉस था कंपनी को, लेकिन ये वाले जो क्वार्टर है उनको पॉजिटिव देकर गए। यहीं पर अगर हम ईयरली की बात करें तो यहाँ तक कंपनी को लॉस था, लेकिन लास्ट चार साल से कंपनी को जो है प्रॉफिट हो रहा है और इंक्रीजिंग रूप में प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, यहीं पर अगर आप देखेंगे कंपनी ने एक सौ सत्तासी परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया है। शेयर कैपिटल रिजर्व की अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ देखिए ऑलमोस्ट कंपनी डेट फ्री है, क्योंकि जितना डेट है उतना ही रिजर्व कंपनी का पड़ा हुआ है, तो ये डेट फ्री हो चुकी है कंपनी। शेयर होल्डिंग पैटर्न की मैं बात करूं तो देखिए यहाँ पर प्रमोटर जो है वो बिल्कुल कम थे। दो हज़ार बीस से दो हज़ार इक्कीस के अंदर में उन्होंने चार परसेंट हिस्सेदारी खरीदी। वहीं पर दो हज़ार इक्कीस के अंदर में फिर वापस से उन्होंने अपनी हिस्सेदारी को चार परसेंट बढ़ाया और मार्च दो हज़ार बाईस के अंदर में फिर से उन्होंने अपनी हिस्सेदारी को लगभग साढ़े पाँच परसेंट तक बढ़ा लिया है। तो इसका मतलब क्या है कि कंपनी को पहले से बताता कि उनके क्वार्टर रिजल्ट काफ़ी अच्छे आने वाले हैं। जनता से माल को खरीदा गया और जनता के उसमें माल रह गया पैंतीस परसेंट, तो अब जो रेशो रह गया वो पैंसठ पैंतीस का रह गया। लेकिन यहाँ नंबर ऑफ शेयर अगर आप देखेंगे तो नए के बराबर है। तो इनमें क्या हो रखा है, बड़े प्लेयर्स ने इसको खरीद रखा है या ऑपरेटर बेस जो है ये गेम है। तो इस शेयर के अंदर में आपको फंसना नहीं है बिल्कुल भी, जब तक कि ये अपर सर्किट लोअर सर्किट में चल रहा है। अगर जैसे ही वहां से बाहर निकले तो अलग बात है। हालांकि जिस शेयर की हम बात करें उसका नाम है एलकार एलकारिटी सिक्योरिटी। कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी 1994 के अंदर में, stock broking and financial services के अंदर में काम करती है। तो इस शेयर से आप बिल्कुल दूर रहें। वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, केवल यही चीज़ मैं आपसे मांगता हूँ। और वीडियो को अगर किसी भी ग्रुप से अगर आपको जुड़ना है, Nifty, bank Nifty, fin Nifty, intraday, stock option, तो दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, आपको फर्दर इन्फो मिल जाएगी।